जहां एक तरफ हर रोज बुर्ण हत्या के मामले सामने आ रहे हैं वहीं सांगली के उत्योजग परशाथ सिन्दे ने अपना जनम दिन सरकारी अस्पताल में बेटियों को जनम देने वाले परिवार के साथ मनाया और साथ ही उनका पुरा खर्चा भी उठाया उस दिन पहले सांगली में बुर्ण हत्या का मामला सामने आया था इस घटना को देखती हुए आज भी हमारा स्माज गड़की के जनम के प्रती कितना उदासी है यह बात सामने आती है लिंग भेज के प्रती हमारे स्माज में पहली अन्फचरदा चिंता का विच्चे है इसे देखती हुए सांगली के युवा उदोजक प्रताथ जिंदे ने अपना जनम दिन उन लोगों के साथ मनाने का निक्ति किया जिनके घर बेटी पैदा हुई है उन्होंने अपने जनम दिन के दिन सांगली के सरकारी अस्पताल में जाकर जिन महिलाओं ने बेटी को जनम दिया है उनके साथ मनाया सौपे के तोर पर उन महिलाओं का डिलीवरी और दवाईयों का पुरा खर्चा उखाया महराष्टा में जो महिसा और बीड का प्रकर्नौ है उसके बाद लड़कियों के हत्या जो इस्चों बहुत जोर से चल रहा है और उसके इशू के चलते यहां के सांगली के जो कारे करता है प्रसाच चिंतर और उनकी बीबी उन दोनों ने आज उनका जन्द दिने वो सिविल होस्पिटल में जितने भी माताओं ने लड़कियों के जन्द दिया है उनका सनमान करते हुए उनने चलिबरेट किया है और वह बेटी बचा नो बहुत जरूर है बेटी बचा यह सब सिर्फ बोलने की बात नहीं है तो उसके लिए कुछ तो करना चाहिए यह कुछ करने की जो बात है उसका पहला पड़ाव इस तरह की से हो रहा है तो मुझे मैं कुछ हम सब यह सोच रहे हैं कि इसके बाद हर एक लड़कियों के खुशिया माना लड़कियों जन्मे के बाद उसकी खुशिया सब लोगों को सेलिबरेट करनी है जिंदे का यह कदम नई पीड़ी को अपना जनम दिन या अन्य खुशी का लम्हा बिताने के लिए एक नए और अनोखे विकल्ब को पेश करता है सांगली से जो एशो को वार की निपोर्ट